Hello friends, welcome back to PC study channel. Friends, आज हम लोग जो है Bihar board twelfth chemistry objective का पांचवा क्लास करने जा रहे हैं और हम लोगों ने अभी तक जो है chemistry objective का जो है चार क्लास कंप्लीट कर लिया है, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा आप लोग, राइट। और साथ में हम लोगों ने जो है अभी तक फिजिक्स का और हिंदी का भी कुछ क्लासेस कंप्लीट किया है Objective का, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। बाकी जिसका क्लास अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, जैसे हो गया आपका इंग्लिश, मैथ और बायोलॉजी का, उसका भी क्लास जल्दी स्टार्ट हो जाएगा, राइट। तो आप लोग जो है जा कर के देख लीजिएगा, राइट। तो आज जो है हम लोग chemistry का पाँचवा क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं और जो है हम लोगों ने जो है एक क्लास में थर्टी फाइव क्वेश्चंस को ही कवर करते हैं, क्योंकि जो है वीडियोस लॉन्ग होने के बाद आप लोग कंटिन्यूसली वीडियो को नहीं देख पाते हो, इसलिए हम लोगों ने जो है एक क्लास में थर्टी फाइव क्वेश्चंस कवर करने का सोचा है, राइट, जिससे छोटा छोटा वीडियोस बने और आप एक साथ पूरा वीडियोस को बिना स्किप किए देख सकें, राइट। तो जो है आज क्लास को स्टार्ट करते हैं। बाकी आ, सारे वीडियोज अभी तक जितना भी हुआ है प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से जाके देख लीजिएगा। बाकी जो भी आएगा वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा, तो ज़रूर देख लीजिएगा, राइट। और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जितने भी क्लास आएंगे उसका आपको नोटिस मिलता रहेगा और प्लेलिस्ट में आप जा कर के देख पाएंगे, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। तो आज के क्लास में हम लोग chemistry का पाँचवा क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो है पहला क्वेश्चन आज के क्लास का क्या है, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है, एक समीकरण दिया हुआ है यहाँ पे देख सकते हो, right. N I C O four में निकेल आ, निकेल की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, राइट। एन आई निकेल की ऑक्सीकरण संख्या कितनी आ, है यहाँ पे बताना है। तो क्या होगा इसका आप लोग बताइए। इसका जो सही आंसर होने वाला है वो होने वाला है zero, option number A, right. चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। बोल रहा है किसी भी पदार्थ के क्रिया करने की दर किस पर निर्भर करता है, किसी भी पदार्थ के क्रिया करने की दर किस पर निर्भर करता है, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर जो है यहाँ पे फोर्टीन, राइट, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए, सक्रिय द्रव्यमान पर, राइट, सक्रिय द्रव्यमान पर। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन जिंक का अयस्क नहीं है, राइट, निम्नलिखित में कौन जिंक का अयस्क नहीं है ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number D, bauxite, right. Bauxite जो है अयस्क, जिंक का अयस्क नहीं है, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर। बोल रहा है निम्नलिखित में फिनॉल को पहचाने, इसमें फिनॉल कौन सा है ये आपको बताना है।
ठीक है, तो इसका क्या होगा आप लोग बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर डी, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। बोल रहा है परासरण दाब निम्नलिखित में से किस समीकरण द्वारा व्यक्त होते हैं, राइट। तो 17 नंबर का क्या सही होगा आप लोग बताइए। 17 नंबर का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number A, P is equal to C R T, right. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। बोल रहा है ओली, अ, ओलियम का सूत्र जो है वो क्या होता है ये आपको बताना है। ओलियम का, ओलियम का जो सूत्र होता है वो आपको बताना है। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला option number A, H two S two O seven, right, H two S two O seven. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। तो यहाँ पे बोल क्या रहा है कि पहाड़ों पर जल का क्वथनांक कम हो जाता है, क्या कारण है ये आपको बताना है, राइट। तो 19 नंबर का क्या सही होगा, 19 नंबर का आपको बताना है। तो 19 नंबर का ऑप्शन नंबर ए सही होने वाला है, वहाँ वायुमंडलीय दाब कम होता है, इस कारण जो है क्वथनांक वहाँ का कम होता है, मतलब जल का क्वथनांक कम होता है, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। बोल रहा है N A three, into C R into C two O four पे होल थ्री, में सी आर का उप सहसंयोजक की संख्या कितनी है ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका क्या होगा आप लोग बताइए। 20 नंबर का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी सिक्स, राइट। और ये ईजिली निकल जाएगा, इसको निकाला जाता है। आपने यदि, अ, क्लास किया होगा तो वहाँ पे आपको बताया गया होगा, बाकी आप लोग ट्राई कीजिएगा। यदि आपसे जो है ये, अ, नहीं बनता then I will solve it, right. So try कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। यहाँ पे समीकरण दिया हुआ है N two plus three H two के साथ अभिक्रिया करता है, देन फिर यहाँ पे टू एन एच थ्री, और यहाँ पे जो है cube, scales, scale, sorry, scales, Q scales में ताप बढ़ने पर जो है ये क्या होता है, 21 का बताना है। 21 का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number B, ammonium N H three का उत्पादन घट जाता है। क्या होता है, ammonia, ammonia N H three का उत्पादन जो है घट जाता है, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एनिलीन में पाई, आ, पाई बॉन्ड की संख्या है, मतलब एनिलीन में पाई बॉन्ड की संख्या कितनी है ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका क्या सही होगा आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर 22 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी थ्री, राइट। एनिलीन में जो है पाई बॉन्ड की संख्या 3 होती है, राइट। आप लोग क्वेश्चन को रिपीट करते जाइएगा जिससे, अ, क्वेश्चंस और आंसर्स यहाँ पे आपको याद हो जाए, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। बोल रहा है सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है ये आपको बताना है। तो सिरका में जो है पाया जाता है मेथेनोइक अम्ल। कौन सा पाया जाता है, मेथेनोइक अम्ल, C H three C double O H, right.
चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे जो है 24 की ओर। बोल रहा है रवादार ठोस, रवादार ठोस जो है वो यहाँ पे क्या है बताना है। क्वेश्चन नंबर ए, क्वेश्चन नंबर 24 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शंस नंबर यहाँ पे ए, हीरा, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। बोल रहा है ओइक ग्रुप के अलावा एमिनो अम्ल में पाया जाता है, तो इसका क्या होगा आप लोग बताइए। 25 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे B, right, option number B यहाँ पे सही होने वाला है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है 26 की ओर। बोल रहा है निम्न में से किसमें टिंडल प्रभाव नहीं पाया जाता है, निम्न में से किसमें टिंडल प्रभाव नहीं पाया जाता है ये आपको बताना है। तो 26 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, चीनी के घोल में जो है टिंडल प्रभाव नहीं जो है पाया जाता है, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। बोल रहा है निम्न में से कौन एल्डोल संघनन में भाग लेता है, राइट। तो 27 का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number B, C H three C H O. क्या होगा? C H three C H O, right. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। बोल रहा है कि प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए टी हाफ का मान क्या होता है, राइट। टी हाफ का मान क्या होता है ये आपको बताना है। तो 28 का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number B, zero point six eight three divided by K, right. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। बोल रहा है कीटोन का क्रियाशील मूलक होता है, कीटोन का क्रियाशील मूलक जो होता है वो क्या होता है, ये होता है सी पे डबल बॉन्ड, राइट, ओ के बीच। और अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे जो है, आ, 30 की ओर। बोल रहा है कौन कार्बनिक यौगिक सिल्वर मिरर जांच देता है, राइट। तो ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 30 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है बी, क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होने वाला है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की ओर। बोल रहा है निम्नलिखित में किसकी आवृत्ति चतुष्फलकी होती है, राइट। बोल रहा है निम्न में से किसकी आकृति चतुष्फलकी होती है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका क्या सही होगा आप लोग बताइए। 31 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 32 की ओर। बोल रहा है रासायनिक अधिशोषण अभिक्रिया है, रासायनिक अधिशोषण अभिक्रिया जो है वो इसमें से कौन सा ये बताना है, ठीक है। 32 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी, अनु अनुत्क्रमणी, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पे जो है क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है 33 नंबर कि एल्कन का सामान्य सूत्र क्या होता है। एल्केन का सामान्य सूत्र आपको यहाँ पे बताना है, तो बताइए इसका क्या सही होगा।
तो इसका जो सही होने वाला है एल्केन का वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शंस नंबर जो है A, right, C N H two N plus one, right. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की ओर। बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड लौह चुंबकत्व प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो 34 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे option number A, C R O two. क्या होगा? C R O T O two, right. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की ओर। बोल रहा है बेंजीन का अनुसूत्र बताना आपको, ठीक है, बेंजीन का अनुसूत्र तो क्या होगा इसका बताइए। 35 का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही होगा, right, C six H five. अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की ओर। बोल रहा है निम्न में से विलयन के लिए कौन अनुसंख्यक गुण है, राइट। तो इसका क्या होगा, 36 का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, परासरण। क्या होगा? परासरण। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की ओर। बोल रहा है वात्य भट्टी में निम्नलिखित में से किस ऑक्साइड का अपचयन होता है, राइट। तो बताइए इसका क्या सही होगा। तो 37 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए, आयरन का ऑक्साइड। क्या होगा? आयरन का ऑक्साइड। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 38 की ओर। बोल रहा है अल्कोहल में सक्रिय क्रियाशील मूलक है, राइट। तो कौन सा होगा बताइए। 38 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, राइट। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की ओर। बोल रहे हैं निम्नलिखित में से कौन मेथॉक्सी मीथेन का सूत्र है, मेथॉक्सी मीथेन का सूत्र कौन सा है बताइए। तो 39 का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे A, right, C S three O C S three. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की ओर। बोल रहा है खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण होता है उसे क्या कहा जाता है, तो इसका क्या सही होगा आप लोग बताइए। तो 40 का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अयस्क। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 41 की ओर। बोल रहा है आदर्श विलयन का निम्न में से कौन गुण है, राइट। तो इसका क्या होगा बताइए। तो 41 का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यह राउल्ट के नियम का पालन करता है। क्या करता है? राउल्ट का नियम का पालन करता है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की ओर। बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो इसका जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, सभी अयस्क के खनिज, सभी अयस्क के खनिज, ये जो है सही है, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, राइट, और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट जो है वीडियोस के साथ नेक्स्ट क्लास में। और।